मुझे लिए लाइफ जैसा कि आप सब जानते हैं हम यहां पे देली दो इंट्राडे स्टॉक्स पे चर्चा करते हैं आज फिर आ गए हम एक नई वीडियो के साथ और गाइस कल के दो स्टॉक्स जो हमने यहां पे सलेक किये थे एक 30 CS और दूसरा था ICICI Bank दोनों में आज कुछ खास performance देखने को नहीं मिला है मार्केट बहुत ही जादा वोलेटाइल था कहीं लोगों ने आज loss जो है वो बुक किया है तो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी request करना चाहूँगा अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल UD Trend को सब्स्राइब नहीं किया है यह हमारा टेलिग्राम चैनल है जहां पर हम सिर्फ कॉल प्रोवाइड करते हैं कभी कभी ठीक है और यह है हमारे डिस्कुशन ग्रूप जिसमें आप अपने डाउट जो है वो पूछ सकते हैं तो यहां पर आप देख पा रहे हैं हमने दो कॉल दिये थे एक साथ में एक था बजाज फाइनेंस का और एक था HDFC का हमने लेवल बताया था वो है HDFC ठीक है HDFC लेने का रिजन एक ही है जैसा कि चार्ट पर आप देख पारे गाइस आज का जो ट्रेंड व्यू है वो बहुत ही बुलिश रहा है और तीन रसिस्टेंट लेवल को उसने ब्रेक किया है वन टू और यह थार्ड वन है ना तीनो रसिस्टेंट लेवल को ब 3,386 का लेवल जो है वो भी ब्रेक हो सकता है कल के दिन में बहुत ही अच्छा ट्रेंड जम रहा है वोल्यूम की भी अगर बात करें तो हमें अच्छा व्यू देखने को मिल रहा है साथी इंडिकेटर व्यू की नजर से देखे तो MSED और VWEP दोनों ही अपन को यहाँ पर प समचते हैं कि हमें इसमें किस गेप में काम करना है क्या stop loss लगाना है क्या target लगाना है तो जैसा है स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर HDF से आपके सामने रख दिया गया है कल के दिन में इस पर नजर जरू रखेगा इंट्राडे के लिए यहाँ चर्चा हो रही है लेगिन अगर आप चाहें तो इसे as a delivery भी आप वेट करिए थोड़ा ठीक है अभी काम चल रहा है दो स्टॉक में ज्यादा confusion है एक बार क्लियर हो जाएगा तो आपके सामने वीडियो आ जाएगी नोट को रीड जरूर कर लें और यहाँ पर होता है पहले नमर का और देखते हैं कि कौन सा है दूसर नमर का stock और क्यों है वो खास गाइस सेकंड नमर का जो stock हमने लिया है वह है इंडेसंट बैंक यह आइधिंक 6 और 7 ताइम 10 चे जाधा हो गया है 10 बारा बार हमने इंडेसंट बैंक को यहाँ पर शो किया है इंडराडे के लिए और बहु हमने level same दिया था उसके बाद stock ने कुछ 5-6 point की growth दिखाई लेकिन opportunity जो है वो guys अभी भी बाकी है next resistant 9.38 है हम expectation रख सकते हैं कल के दिन में 9.30 break होने के chances जो है वो बहुत जाधा नजर आ रहे है next resistant के अगर बात करे हम तो 9.49 यह भी एक strong resistant level है उम्मीदे यहां तक नहीं है लेक consider कर सकते हैं इसको 9.38 के level तक जरूर इसको लेके चल सकते हैं कल live market में इस पे भी नजर होनी बहुत जरूरी है bank nifty should be positive अगर आप किसी भी bank में intraday की कोशिच कर रहे है फिलाल इस market में ठीक है ऐसा जरूरी नहीं है basically हर बार लेकिन अभी का जो market चल रहा है उसके base में बताने change करेंगे तो definitely हमें यह भी positive लगेगा वैसे indicators का इतना importance में इसलिए नहीं देता हूँ यहाँ जब video बनाता हूँ क्योंकि यह सब analyze होके आपके सामने आ रहा है यहाँ परा analyze हो गया है उसके बाद ही आपके सामने रखा है यह video और वैसे भी आपको पता है कि हमारी जो next day की video ह होती है वो late आती है उसका reason ही होता है guys हम proper analyze करते हैं उन stocks को उसके बाद ही आपके सामने रखते हैं blindly UD trend पर कोई भी चीज नहीं share की जाएगी guys पुरी उम्मीद है यही रहेंगी कि आपको profitable trade दिया जाए चलिए guys यहाँ पर Indition Bank भी chart explanation clear है आप जैसा कि देख सकते हैं वहुत ह consolidate रहा है यहाँ से अगर level की बात करें 8 of December से लगा के 15th of December यानि की one week का जो यह time frame है उसमें मैंने यह chart share भी किया था telegram पर चलिए मैं दिखाई देता हूं आपको okay guys जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैंने share किया था Indition Bank consolidating from last one week ठीक है expecting bullish moment in coming days और यह मैंने concept price level पर भेजा था आप देख सकते हैं 927 के आज पास उसके बाद stock 939 का level जो है मैंने यहाँ पर draw भी किया है उसको touch करके वापस stock इसी price पर आ गया 926 की level पर जैसा कि आप chart पर देख पा रहे हैं 926 का level है मैं अभी आपको ले जाओंगा इसके intraday setup पर और समझाओंगा कि कौन से gap में और कौन से target के हिसाब से मैं इसमें कल चलना है तो जैसा है guys आप देख पा रहे हैं यहाँ पर Indition Bank आपके सामने रखा हुआ है 926 का level हमने यहाँ पर चूस किया है 9 point का target decide किया है same 9 point का stop loss यानि की 1 is to 1 जो हमारा risk and reward ratio है उसको ही लेके चलेंगे Intraday के लिए सिर्फ भी बोला जा रहा है guys क्योंकि यह stock एक down moment देगा और उसके बाद जो है आप इसको consider कर सकते हैं as a delivery एक expectation बनी हुई है कि यह stock और एक downfall देगा उसके बाद जरूर मैं आपको suggest करूँगा कि अगर आपको इसमें delivery में लेना चाहिए नहीं फिलहाल Intraday के लि इस note को read जरूर कर ले तो guys यहां पर दोनों stock होते है clear कहीं लोगों का यह मानना है कि nifty जो है वो बहुत ही बड़ा crash देगी या फिर बहुत ही जादा टूटेगी बहुत सारे YouTube वीडियो भी मुझे कहीं लोगों ने share किये है guys इतना बड़ा जो crash है वो expectable नहीं है नानि कि इ थोड़ा बहुत downtrend हमें देखने को मिल सकता है जैसा कि वो पिछले 2-3 गिनों से देखने को मिल रहा है और situation ऐसी हो जारी है कि हम किसी भी particular trade को live market में प्रेडिक्ट नहीं कर पा रहे है बहुत ही tough हो जारा है तो हो सकता है कि थोड़ा downtrend देखने को मिले लेकिन इतनी जादा उम्मीद हमें नहीं रखनी है जितनी हम लेके बैठें कि अभी तो आराम से बैठेंगे पूरा निफ्टी एक बार नीचे आजाए उसके बाद हम पैसा लगाएंगे तो ये चीज़े गाईज अभी फिर से होनी थोड़ी tough है और वैसे भी covid vaccine कल मैंने एक news update भी बेजा था आ अब आपको जो है वो green look देखने को मिलेगा इंडियन market में और उम्मीद है जादा उपर side है जितना आप सोच रहे हो की नीचे आएगा इतना expectable नहीं है हाँ intraday में अगर आप चाहें तो definitely short side या फिर PE खरीद के आप जो है वो option trading में profit book कर सकते हैं लेकिन इतना जादा expectation बिल तफ हो सकता है market में काम करना लेकिन दीरे दीरे जो है वो सब normal हो जाएगा चलेगा यहाँ पर दोनों stock होते हैं clear और उमिद करूंगा कि आपको यह दोनों stock का लिए अच्छी profit दें और अगर आपको कोई doubt या सुजा है तो आप नीचे comment में बता सकते हैं अगर आपको हम से स program group join कर सकते हैं और वहाँ पर आप हमें सीधा message जो है वो कर सकते हैं चलेगा इस मिलते हैं इसके साथ किसी और नई वीडियो में तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखे हैं love you all take care bye bye